तो दोस्तों, आप embraer के C-390 millennium एयरक्राफ्टों के बारे में तो सुने ही होंगे। असल में ये एयरक्राफ्ट ब्राजीलियन कंपनी embraer के तरफ से एज ए ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के रूप में बनाया गया है और इंडियन एयरफोर्स के जो एमटीए या फिर कहे तो मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट का टेंडर है, उसके अंतर्गत जिन एयरक्राफ्टों का ऑफर इंडियन एयरफोर्स के सामने है उनमें से C-390 aircraft को एक ऐसे एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जा रहा है जिसके संभावनाएं बाकी एयरक्राफ्टों से थोड़ा अधिक है। दोस्तों, embraer कंपनी की तरफ से इन एयरक्राफ्टों को खाली एमटीए ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत इंडियन एयरफोर्स के सामने ऑफर के तहत नहीं रखा गया है, बल्कि इन एयरक्राफ्टों को भारत में मैन्युफैक्चर करने को लेके भी Embraer company Hindustan aeronautics limited के साथ बातचीत कर रहा है। embraer कंपनी का यह भी कहना है कि अगर भारत को चाहिए तो इन एयरक्राफ्टों को भारत में संपूर्ण रूप से मैन्युफैक्चर किया जा सकता है। हालांकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो एमटीए ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के जो टेंडर है इसमें embraer कंपनी अकेला नहीं है, बल्कि embraer कंपनी के सामने चुनौती के रूप में अमेरिका के एरोस्पेस जायंट लॉकहीड मार्टिन भी है। लॉकहीड मार्टिन की तरफ से भारत के सामने C-130J super Hercules जैसे एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया है। पर दोस्तों, इस दरमियान kc390 या फिर कहे तो मिलेनियम एयरक्राफ्टों को लेके जिस तरीके का सफलता embraer कंपनी को मिला है, इसके बाद एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इंडियन एयरफोर्स के एमटीए टेंडर मतलब मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के टेंडर में C-390 millennium एयरक्राफ्टों को लेके embraer कंपनी के Chance और बढ़ जाएगा। दोस्तों, मैं यहाँ पे इन एयरक्राफ्टों के पोर्तुगाल में एक्टिव होने का बात कर रहा हूँ। रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि पोर्तुगाल एयरफोर्स के तरफ से फॉर्मली अपने न्यू ट्रांसपोर्ट स्क्वाड्रन को 20 मई के दिन मतलब कुछ दिन पहले ही एक्टिवेट कर दिया गया है। और दोस्तों, ये जो स्क्वाड्रन है ये असल में kc390 millennium एयरक्राफ्टों का ही है। दोस्तों, बताया जा रहा है कि पोर्तुगाल एयरफोर्स के एयरबेस नंबर 11 में 506 स्क्वाड्रन के अंतर्गत इन एयरक्राफ्टों को ऑपरेट किया जा रहा है और इन एयरक्राफ्टों को असल में अगस्त 2019 में पोर्तुगाल एयरफोर्स के द्वारा करीबन 827 मिलियन यूरो या फिर कह दो 894 मिलियन डॉलर के लागत से खरीदा गया था, ताकि ये 501 स्क्वाड्रन में इस्तेमाल होने वाले C-130H Hercules एयरक्राफ्टों को रिप्लेस कर सके। दोस्तों, पोर्तुगाल को अपना पहला एयरक्राफ्ट साल 2023 में मिला है और बताया जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों को एक लंबे समय के बाद पोर्तुगाल को इसीलिए मिला क्योंकि पोर्तुगाल के जो नेशनल एरोनॉटिक्स अथॉरिटी है उसके तरफ से एयरक्राफ्टों के एयरवर्दी को लेकर सर्टिफाइड किया गया है। और बताया जा रहा है कि पोर्तुगाल को डील के अंतर्गत सबसे आखिरी एयरक्राफ्ट का डिलीवरी साल 2027 को किया जाएगा। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को ऐसे ही पोर्तुगाल को नहीं मिला है, बल्कि एयरक्राफ्टों में कई तरीके के बदलाव किया गया है, जिनमें रायन मेटल की तरफ से निर्माण किया हुआ फुल फ्लाइट सिमुलेटर से शुरू करके मेंटेनेंस इक्विपमेंट और एल्बिट सिस्टम की तरफ से निर्माण किया हुआ इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट और सपोर्ट सिस्टम शामिल है। इवन इसके अलावा ग्राउंड सपोर्ट इक्विपमेंट एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले V2500E5 इंजनों के maintenance, medical evacuation kit, fire fighting module, air to air refuelling system, infrastructure बनाना और इसके साथ एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को भी एयरक्राफ्टों के लिए मॉडिफाई करना शामिल है। और दोस्तों, आपको ये भी जान के रखना चाहिए कि पोर्तुगाल के द्वारा जो kc390 एयरक्राफ्टों को हासिल किया गया है ये असल में नेटो स्टैंडर्ड इक्विपमेंटों के साथ है, जैसे कि लिंक 16, डेटा लिंक सिस्टम और mode 45 identification friend and foe system भी शामिल है। दोस्तों, embraer कंपनी की तरफ से अब तक केवल मात्र 9 ही C390 millennium एयरक्राफ्टों को निर्माण करना संभव हो पाया है, जिनमें से छह एयरक्राफ्ट ब्राजील के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि एक एयरक्राफ्ट पोर्तुगाल को दिया गया है। हालाँकि बाकी एयरक्राफ्ट संभावित टेस्ट और प्रोटोटाइप के लिए ही बनाया गया होगा। तो वहीं पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि ब्राजील के द्वारा ऐसा 19 एयरक्राफ्टों का टोटल ऑर्डर दिया गया है। पोर्तुगाल टोटल पाँच एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया है, जबकि इसके अलावा और दो देश मतलब हंगरी और नेदरलैंड के तरफ़ से भी इन एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया गया है। हंगरी दो एयरक्राफ्ट खरीदने को लेकर साल 2020 में ऑर्डर प्लेस किया है, जबकि साल 2022 में नेदरलैंड के तरफ़ से ऐसे पाँच एयरक्राफ्टों खरीदने को लेकर ऑर्डर दिया गया है, पर इन दोनों देशों में से किसी भी देश को अब तक एयरक्राफ्टों का डिलीवरी नहीं किया गया। यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि अगर भारत के डील को हासिल करने में embraer को सफलता मिलता है तो ये embraer के लिए सबसे बड़ा सफलता होगा, क्योंकि इन देशों के द्वारा कुल मिला के जितने एयरक्राफ्ट खरीदा गया है, उससे भी करीबन तीन गुना अधिक एयरक्राफ्ट भारत की तरफ़ से खरीदने का इरादा बनाया गया, जो करीब करीब साठ से अस्सी के संख्या में होगा। वहीं पे दोस्तों इन एयरक्राफ्टों की संख्या भारत में और भी बढ़ सकता है, क्योंकि रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स कुछ एरियल रिफ्यूलर एयरक्राफ्ट और एवैक्स एयरक्राफ्टों का भी तलाश कर रहा है और मिलेनियम एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो इन एयरक्राफ्टों को ऐसे प्लेटफॉर्म में आसानी से बदला जा सकता है, जो कि खाली एयरक्राफ्टों की संख्या को ही नहीं बढ़ाएगा, बल्कि मिलेनियम एयरक्राफ्टों के संभावनाओं को भी बढ़ा रहा है। अब दोस्तों पोर्तुगाल की तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों को एक्टिव करने से एक तरीके से ब्राजीलियन कंपनी embraer के तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों को लेकर प्रोजेक्ट करना और आसान होगा, क्योंकि अब ब्राजील के बाहर भी इन एयरक्राफ्टों को एक्टिव किया गया है। हालाँकि माना जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स के टेंडर से पहले ही बाकी दोनों देशों के एयरक्राफ्टों को भी शायद डिलीवर कर दिया जाए, जिससे कि embraer कंपनी के दावेदारी इस टेंडर में और मज़बूत होगा।